हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का technical मंच के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। तो एक बार फिर से इलेक्ट्रीशियन स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़बरदस्त क्या है ये अपॉर्चुनिटी रहेगी। और ये जो वैकेंसीज है ये है U P R V U N L के अंदर है, ठीक है ना। और ये देख सकते हो ये उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड के अंदर ये वैकेंसीज है और काफ़ी बढ़िया आपके लिए अपॉर्चुनिटी है। जो साथी क्या है जिन्होंने इलेक्ट्रीशियन थ्योरी की बढ़िया तैयारी कर रखी है और जिन्होंने इलेक्ट्रीशियन से क्या है आईटी पास आउट है, तो उन सभी साथियों के लिए क्या है बम्पर वैकेंसीज आ रही है। आप देख रहे हो अभी लेटेस्ट आप सभी ने देख लिया होगा। हिमाचल से भी क्या है काफ़ी अच्छी वैकेंसीज आपको देखने को मिली है, लेकिन उसमें तो हिमाचल वाले ही साथी अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद पंजाब के अंदर आप सभी ने देख ली होगी, पंजाब के अंदर अभी लेटेस्ट जो 1690 वैकेंसी, ठीक है ना, 1690 वैकेंसी लाइनमैन के लिए, जिसके अंदर पंजाबी कंपलसरी है, ठीक है। और ये आप सभी देख लो यूपी के अंदर भी क्या है अभी जो है वो इलेक्ट्रीशियन वाले साथियों के लिए वैकेंसीज रिलीज़ हो चुकी है। और यहाँ पर कौन कौन सी वैकेंसीज आप देख सकते हो, इसके अंदर टेक्नीशियन ग्रेड टू की ये वैकेंसीज रहेगी। यहाँ पर सबसे पहले जिनके पास मैकेनिक्स से कोई भी डिप्लोमा वगैरह आईटी है तो वो आप देख सकते हो। इसकी टोटल वैकेंसीज तीस है जनरल के लिए, ओबीसी के लिए एक है, एससी के लिए चौदह, एसटी के लिए क्या है सात वैकेंसीज है। इस तरह से इन्होंने वैकेंसीज को डिवाइड कर रखा है। यहाँ पर अगर किसी के पास इलेक्ट्रीशियन से क्या है पास आउट जो है उनके लिए छप्पन तो है जनरल कैटेगरी के अंदर वैकेंसीज, उसके बाद सोलह है ओबीसी की और एससी के लिए है चौदह, उसके बाद एसटी के लिए तीन वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस के लिए ग्यारह है, ठीक है ना। तो आप टोटल चेक कर सकते हो कितनी वैकेंसीज बनती है। यहाँ पर कंप्लीट जानकारी आप सभी को दे दें तो देखिए यहाँ पर पे स्केल भी काफ़ी अच्छा है इनका, ठीक है ना। पे स्केल भी काफ़ी अच्छा है, लेवल फोर का रहेगा, ठीक है ना, ये आप चेक कर लेना। उसके बाद यहाँ पर आप देखिए कि आपके पास जो अनिवार्य शैक्षिक शैक्षिक जो अर्हताएँ हैं वो कौन-कौन सी होनी चाहिए, आपके पास जो कंपलसरी क्वालिफिकेशन है वो आपके पास क्या होनी चाहिए उसके बारे में देखिए। अगर कोई साथी टेक्नीशियन ग्रेड इलेक्ट्रीशियन के लिए अप्लाई करना चाहता है तो वो ध्यान से पढ़ो। माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की हाई स्कूल जो है विज्ञान एवं गणित विषय के साथ या समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण उनकी होनी चाहिए, ठीक है ना। हाई स्कूल की बात है, ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से क्या है अखिल भारतीय जो कि N C V T F राज्य वेबसाइट एस सी वी टी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब अगला पॉइंट देखिए यहाँ पर क्या दे रखा है, आपके पास D O E A double C जो ये कोर्स होता है इनके पास कंप्यूटर का कोर्स ऑफ कंप्यूटर कॉन्सेप्ट जो है ट्रिपल सी का आपके पास क्या है प्रमाण पत्र होना ज़रूरी है, ये अनिवार्य है अस्सी घंटे का, ठीक है ना। जैसे हरियाणा के अंदर भी आप सभी को पता है H S C I T होता है, ठीक है ना, एक कंप्यूटर का कोर्स होता है, आप सभी को पता होगा इसके बारे में।
राजस्थान के अंदर R S C I T होता है, ठीक है ना। इसी तरह से इन्होंने बोल दिया कि आपके पास कंप्यूटर का जो कोर्स है, ठीक है ना, कोर्स ऑफ कंप्यूटर कॉन्सेप्ट जो है 80 घंटे का आपके पास इसका आपके पास सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। हर एक राज्य अपने अपने जो रूल रेगुलेशन यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है ना। लेकिन हरियाणा के अंदर आप सभी को पता है कोई भी आओ सारे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। ये हरियाणा के अंदर ही सिस्टम बना रखा है पूरा। अब देखिए जो इम्पोर्टेंट बातें यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोबारा, देखिए उपरोक्त सभी शैक्षिक अर्हता ऑनलाइन आवेदन के समय पूर्ण होनी चाहिए। ये नहीं है भी कोई अपेयरिंग वाला भर सकता है, अपेयरिंग वाला नहीं अप्लाई कर सकता, जिसे अभिलेखीय परीक्षण के समय प्रस्तुत करना अनिवार्य है, ठीक है। ये आप सभी के पास है, ये मैंने बता दिया। तकनीकी जो प्रमाण पत्र है वो मान्य नहीं होगा, ठीक है ना, अनुभव के आधार पर मान्य नहीं होगा। दूसरा क्या है, दूरस्थ शिक्षा से प्राप्त हाई स्कूल वो भी मान्य नहीं होगी, ठीक है। उसके बाद ऑनलाइन आवेदन करने वाले आवेदकों को हाई स्कूल परीक्षा उत्तीर्ण का होने के साथ साथ हाई स्कूल परीक्षा में गणित एवं विज्ञान विषयों में अलग-अलग उत्तीर्ण होना जरूरी है, एक साथ नहीं होना चाहिए। ऑनलाइन आवेदन के लिए के समय आईटीआई परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है तथा अभ्यर्थी के पास जो है वो एनसीवीटी एससीवीटी से क्या है आपके पास जो आईटीआई होनी चाहिए, ठीक है ना। उसके बाद लास्ट वाला सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बचता है, ये ट्रिपल सी का आपके पास प्रमाण पत्र होना चाहिए, ठीक है। ये तो मैंने आप सभी को बता दिया कंप्लीट जो जानकारी है वो। उसके बाद आप चेक कीजिए क्या दे रखा है, आयु वगैरह सभी को पता ही है। यहाँ पर फीस वगैरह आप चेक कर सकते हो, फीस कितनी है। फीस यहाँ पर क्या है, आठ सौ छब्बीस रुपये रहेगी जो है वो अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति श्रेणी के लिए, और अन्य श्रेणियों के लिए क्या है ग्यारह सौ अस्सी रुपये फीस है। देखो कितनी फीस वसूली जा रही है बच्चों से। जो आईटीआई करते हैं बच्चे वो तो क्या है आप सभी को पता है इतनी फीस लेने के सक्षम वैसे कम ही होते हैं, बाकी फ़ीस ज़्यादा है, इस फीस को कम करना चाहिए सरकार को, ठीक है। और यहाँ पर दे रखा है ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम होगा, सीबीटी बेस रहेगा, और यहाँ पर एग्ज़ाम पैटर्न भी इन्होंने दिया होगा पूरा, ये रहा, ठीक है ना। एग्ज़ाम पैटर्न इन्होंने दे रखा है, अच्छी तरह से आप पढ़ सकते हो। टेक्नीशियन ग्रेड टू तीनों के लिए क्या रहेगा, direct recruitment to the post of technician grade second shall be made through an object objective type competition रहेगा। आप सभी का 200 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है ना। तो दो पार्ट, दो पार्ट होंगे इसके अंदर। डेढ़ सौ क्वेश्चन Technical के, कितनी बढ़िया बात है, ये बात इनकी काफ़ी अच्छी है कि Technical का रेशो यहाँ पर बहुत ही अच्छा है। डेढ़ सौ क्वेश्चन आपके Technical के पूछे जाएंगे, ध्यान रखना, डेढ़ सौ क्वेश्चन Technical के बनते हैं, ठीक है। और दूसरी बात करें तो पार्ट टू के अंदर पचास क्वेश्चन जो है, ठीक है ना, देखने को मिलेंगे। और पचास क्वेश्चन में क्या है देख सकते हो आप, जनरल हिंदी होगी, जनरल नॉलेज है, रीजनिंग है, ठीक है ना, ये देखने को मिलेंगे आपको।
तो ये मैंने आप सभी को बता दिया, ठीक है ना, कौन कौन सा इनका क्या है पूरा जो है वो सिलेबस का पूरा मैंने आपको यहाँ पर ब्यौरा भी बता दिया, आपको समझ भी आ गया होगा, ठीक है। तो ये जो है अगर किसी के पास ट्रिपल सी का जो सर्टिफिकेट है वो अप्लाई कर सकते हैं साथी, ठीक है। और एग्ज़ाम जो इसकी डेट वगैरह आप चेक कर सकते हो। ओपनिंग डेट कब रहेगी, बारह सात से ओपनिंग हो चुकी है और लास्ट डेट है पाँच आठ तक आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। ये भी आप सभी को ध्यान रखना है। चलिए, तो ये मैंने आप सभी को बता दिया, जो भी इनकी डिटेल थी लगभग मोस्टली आप सभी को पता चल गया होगा, ठीक है ना। तो यही जानकारी थी। तो ये समझिए जो साथी इलेक्ट्रीशियन से संबंधित है और इलेक्ट्रीशियन थ्योरी को मजबूत करना चाहते हैं, आप देखिए इसके अंदर डेढ़ सौ नंबर का पोर्शन बन रहा है इलेक्ट्रीशियन थ्योरी का, ठीक है। तो अगर किसी को इलेक्ट्रीशियन थ्योरी के अंदर आपको बढ़िया मजबूती से तैयारी करनी है तो आप क्या है KTP क्लासेज ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर लें और KTP क्लासेज ऐप पर क्या है कंप्लीट आपको थ्योरी का जो है वो पैकेज मिल जाएगा, ठीक है। एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं होगा, फिर डिटेल से एक एक पॉइंट आपको करवाया जाएगा इसके अंदर, ठीक है। डेढ़ सौ जो क्वेश्चन है इसके अंदर ये मान के चलिए लगभग नाइन्टी परसेंट की तो फुल दावेदारी रहेगी अपनी, ठीक है। तो यही लगभग जो जो नोटिफिकेशन आया हुआ है इसकी डिटेल है आप सभी साथियों को मैंने बता दी है, ठीक है ना। जो भी इसके लिए अप्लाई कर सकता है, जो एलिजिबल है वो अप्लाई ज़रूर करें और KTP क्लासेज ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें, ठीक है। तो मिलते हैं next, thank you very much.